Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे aloo tamatar ki sabji और आज की कुकिंग मैं चूल्हे में करने वाली हूँ। तो अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। AlooTamatarkisabji बनाने के लिए चूल्हे में हमने एक भगोना गर्म होने के लिए रखा हुआ है। इसमें हम तेल डालेंगे और यहाँ पर ये लगभग आधा किलो की जितनी आलू है जिसे हमने छील करके इस तरह से थोड़ा सा बड़े-बड़े टुकड़े में काटा हुआ है। तो सबसे पहले हम आलू को भून लेंगे। तो तेल में इस तरह से आलू को भून लीजिए। चार से पाँच मिनट तक हम इसे भून लेंगे जब तक कि आलू के ऊपर हल्की सी ब्राउन कोटिंग नहीं आ जाती है। इस तरह से जब हम भून के सब्ज़ी बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आलू हमारी कितने अच्छे से भुन रही है और इसके ऊपर की लेयर हल्की सी ब्राउन हो गई है। बस इतना ही हमें भूनना है, इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। तो जब आलू इस तरीके से भुन गई है तो हम इसे निकाल लेंगे एक थाली में। अब जो तेल बचा है उसी में हम दो से तीन चम्मच तेल और डालेंगे। तेल गरम हो जाएगा, एक चम्मच जीरा डाल देंगे और काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ लहसुन और प्याज डालेंगे। दो बड़े साइज़ के प्याज को हमने इस तरह से बारीक काट के डाला हुआ है। आप चाहें तो मसाला पीस करके भी इस सब्ज़ी को बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हम प्याज और लहसुन को अच्छे से भूनेंगे। तो आंच को थोड़ा सा धीमा कर दीजिएगा और प्याज को अच्छे से भून लीजिए। तो प्याज भुन गई है, हमने टमाटर डाल दिए। साथ में हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे जिससे कि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। एक चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, दो चम्मच के जितना धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च डाली हुई है। अगर आपके पास हरी मिर्च है तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, फ़िलहाल मेरे पास अवेलेबल नहीं थी। तो इस तरह से मसाले को अच्छे से मिक्स करते हुए एक दो मिनट तक भून लिया हुआ है। अब हम इसमें ये आलू डाल देंगे भुने हुए और मसाले के मिक्स साथ मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक और पका लीजिए, यानी कि मसाले के साथ अच्छे से भून लीजिए। तो हमने भून लिया हुआ था। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो दो गिलास के जितना हमने इसमें पानी डाला हुआ है। ये देखिए, थिकनेस आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, जितनी गाढ़ी सब्जी आपको पसंद हो। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। नमक पहले भी हमने डाला हुआ था टमाटर को पकाते वक्त, तो नमक ध्यान से डालें। ढक कर के हम इसे पकाएंगे। तो आंच को थोड़ा सा मीडियम रखिएगा और मीडियम आंच में आलू को अच्छे से कुक होने तक पका लीजिए, क्योंकि आलू को हमने पहले ही भून लिया था तो सब्ज़ी पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। सात से आठ मिनट में ये सब्ज़ी अच्छे से पक के तैयार हो गई है। बाद में हम इसमें एक छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और थोड़ा सा डाल देंगे बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। तो देखिए, हरा धनिया डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी गांव वाली देसी स्टाइल में बनी हुई, चूल्हे में बनी हुई aloo tamatar ki sabji बनके तैयार है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ।